एलो फ्रेंज वेल्कुम बेक टू माई चैनल देखिए गोपाल जी के लिए हम छोटा से सूट बनाने जा रहे हैं तीन कलर है रेड कलर तो बिल्कुल छोटा चाहिए ठीक है इस कलर से हम अपने फंदे डाल लेते हैं उपर चोली त्यार करेंगे सबसे पहले ये वाला फंदा हमारा खीचा हुआ होना चाहिए अब डवल गोला ऐसे रख लीजे ऐसे साइड में रख लीजे डवल धागा ऊपर लपेट के इस तरफ हमें ऐसे फंदे डालने हैं तीन नंबर को पाल जी के लिए 16 फंदे डालोंगे में एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस और त्षे फंदे और डालोंगे ठीकते हैं थेखे स्मे ने 16 फंदे डाली हैं और ये मेरी दस नंबर की सिलाई है अब मुझे इसी तरह उल्ठी उल्ठी चारशलाएं निकाल ली हैं दोनो तरफ से सामने से भी और उल्ठी तरफ से ठीक हैं यह जोस्टे निकाल के आपक उतारोंगे एक फंदा में उल्टा बनाओंगे दो फंदे बना लिए धागा पीछे करके बीच वाले फंदे में अपने डवल करोंगे एक बार आगे से उसी फंदे को ऐसे धागा घुमा के पीछे से आगे से उसी फंदे को ऐसे घुमाएंगे और पीछे एक फंदे के दो फं फंदे डवल कर दूंगी वो साइड वाले चार फंदे मेरे सिंगल बनेंगे दो इस तर शुरू में और दो लाश्ट में दो फंदे रह गई हैं इनको मैं उल्टा बनाऊंगी एक दागा पीछी करके सिधा बने जाएगा ठीक है अब उल्टी तरफ से पूरी शिलाई उल्टी डालूँगी एक फंदा उतार के फिर लाश्ट प्यां के दिखाती हूं आपको ठीक है ये पूरी शिलाई मेरे उल्टी बनेगे लास्ट वाला धागा पीछे करके उल्टी तर्फ से सीधा फंदा बना दिया मैंने अपने सवी फंदे बढ़ाए हैं इस चिलाई में पूरी चिलाई उल्टी डाली अब एक फंदा उतारूंगे आगे के दो फंदे मुझे उल्टे बनाने हैं ये मेरे तीन फंदे बन फंदे बीच वाले सीधे बना दिये थागा आगे करके लास्ट वाले दो फंदे उल्टे थागा पीछे करके एक फंदा सीधा ठीक है जब उल्टी तरस से बनाएंगे तो पहले फंदा उतार लेंगे हम बागी के उल्टे बनाएंगे लास्ट पे आके दिखाते हूं फिर उ अब इसको उतार लेंगे, बाकी दो फंदे उल्टे, थागा पीछी करूंगी, एक, दो, तीन, टोटल मेरी सिलाई में छे फंदे हैं, एक सीधा, दो उल्टे, ये तीन सीधे, अब मैं बीच वाले फंदे अपने डबल करूंगी, एक बार सामने से, एक बार उल्टी तरफ से, एक फंदा डबल, वा सामने से, उल्टी तरफ से, दो फंदे डबल, सामने से, उल्टी तरफ से, तीन फंदे डबल, देखें फ्रैंस, मैंने छे फंदे अपने डबल कर लिए, अब एक फंदा मैं अपना सीम्पल बना लूंगी, बस, बाकी बीच वाले सभी फंदे अपने फिर डबल करोंगे, जो इस तरफ रहेंगे, एक, ये दो, ये तीन, ये चार, डबल बना रहें हुँ है, अपने फंदे, ये पाँच, एक आगे से, एक पीछे से, ये छे, एक फंदा मैंने अपना बीच में सिंपल रखा हैं, बाकी मैं अपने सभी फंदे डबल कर दूँँ ह इस तरव से तीन फंदे ये दो उल्टे हैं, एक उत्रेगा, तीन और तीन मुझे और सिंपल बनाने हैं, इस तरव के छे फंदे मैं बिल्कुल सीधे बनाऊंगी, उन में से तीन सीधे बन जाएंगे, धागा आगी करके दो उल्टे, धागा पीछे करके एक सीधा, ठीक है उल्टी सिलाई उल्टी बनाऊंगे फिर सामने आके दिखाती हूँ ठीक है देखिए मैं उल्टी सिलाई डालके सामने आ गई हूँ अब ये सिलाई मुझे सेम इसी तरह बनाने है जैसे दिखरी है एक फंदा उतारेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे थागा पीछे बीच कि दिखाती हूँ ठीक है कि हमने स्रीफ दो बार वार बढ़ाई है आग़ेगे दो फंदे उल्टे वर बीचे दागा पीछे करके एक फंदा सीधा, ठीक है, देखिए हमारी उपर से चोले की लंबाई पूरी हो गई है, अब हम अलग करेंगे अपने पल्ले के और बाजू को, एक फंदा उतारेंगे, ये दो हो गए, तीन, चार, पांच, और ये छे, ठीक है, छे फंदे बना लिए हमने, दो फंदों में बने, दो है गए, दो है फंदों में अलगे, constant ये प्रीक लिए हो गए, वापिस एक आगे से, तीन, चार, पांच, शे, साथ, और ये आठ, ठीक है, आठ फंदे हमने अपने कंग लिए, बाजू के लिए, अब पीछे के फंदे बनाएंगे, दो है सिलाई में, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, और ये चोदा, इस तरफ देख लेती हैं, दो, चार, छे, मुझे सामने के पले के लिए चाहिए, और आठ मेरे बीच में बाजू के कम करने हैं, द दो, चार, छे, आठ, एक फंदा और बनेगा, ये पंदरा फंदे बन गे मेरे पीछे साड के, अब धागा आगे रहेगा, ये मैं दो से बाजू कम करूंगी, एक फंदा कम, वापिस, ये दो फंदे कम, वापिस फंदा, एक आगे से, तीन, ये चार, ये पांच, ये छे, य आठ फंदे कम हो गए, दो, चार, पांच, और ये छे, एक मेरी सिलाई में, ये छे फंदे बन गए हमारे, अब मेरी बाजू जोड जाएगी, ये देखिए, ठीक है, अब एक सिलाई तो मैं ऐसे ही निकार लूँगी, सीधी, तागा पीछी करके, इसे, सभी फंदों को इसी तरह सीधा बनाऊंगी, उल्टी सलाई उल्टी डालूँगे, फिस सामने आके दिखाते हूँ, ठीक है, ये मेरी सभी जोड जाएंगे फंदे, जो दूसरी बाजू है, वो भी साथ में बन जाएगी, ये ऐसे करके इसको ये वाला फंदा ऐसे खैंच के बनाएंगी, ठीक है, उल्टी सलाई पूरी उल्टी डालूँगे, फिस सामने आके दिखाते हूँ, दो फंदे उल्टे, ठागा पीछी करके, एक फंदा सीधा, ठीक है, ये पूरी सलाई उल्टी बनेगी, दीके अब मैं सामने आ गए हूँ, अब मैं अपने पूरे फंदे उल्टे बनाऊंगी, दोनों तरफ से, चाल सलाई आ, दो सामने से उल्टी और दो उल्टी तरफ से उल्टी, बस इसी तरह हमें चाल सलाई बनानी है, फिर अपने फंदे कम कर देंगे, ठीक है, दिखाते हैं, मैं आपको उल्टी तरफ से सभी फंदों को बंद करते हूँ, दो में सलाई डालके एक वापिस फंदा एक आगे से लेना है हमें, दो का एक, वापिस फंदा एक आगे से दो का एक, ये सभी फंदे आपको बंद करके फिर दिखाते हूँ, ठीक है, देखिए, इस फंदे को एक बार ला ठीक है तीक है ये चार नमपर को भी आ जाएगी दो नमपर के लिए आप फंदे 14 डालीगा ठीक है ये दोनों साइज को आराम से आ जाएगी छोली अगर आपको लगए कि थोड़ी सी टाइट है तो आप 18 फंदे डालीगे उपर ठीक है ठीक है ठीक है अब हम अपना सामने की पेंट बनाएंगी और इसके उपर भी लगाएंगी 33 फंदे डाली है वैसे तो 30 फंदे डालते हैं मैंने तीन फॉल्ट दू लिए हैं 33 फंदे हैं ये तीन उपर 30 33 फंदे हैं एक सिलाई में सामने से उड़टे डालूंगी ऐसे फिर उड़टी तरफ आके रिखातीं आपको ठीक है ये पूरी सलाई उड़टी बनेगी मेरी तीक है फिरेंड सामने से पूरी सलाई उड़टी बन गई अब उड़टी तरफ आई हूंए एक फंदा एसे बना लूंगी मैं सीधा ठीक है ठागा उपर ऐसे ये औल्टी तर्फ बना रहे हम डिजैन दो फंदो का एक कर दूगे थागा ओपर घुमाऊंगे आगे बीड़े बाण होंगे। फंदा कोई कम नहीं होगा और ना ही कोई बढ़ेगा फंदा ठीक है हम सिर्फ जाली उपर त्यार करें हैं अपनी डोड़ी डालने के लिए सवी फंदे इसी तरह बनाने हमें उल्टी करफ से दो फंदों का एक ठागा घूमाएंगे दो फंदों का एक बन जाए है सामने आके दिखाते हूं आपको ठीक है ऐसे घूमाके दो फंदों का एक ऐसे घूमाके आगे दो फंदों का एक सामने से पूरी सलाई उल्टी उल्टी तरफ से पूरी सलाई उल्टी फिस सामने आके दिखाते हैं ठीक है दो सलाई बिल्कुल पले निकलेंगी सामने से भी उल्टी और उल्टी तरफ से भी उल्टी फिस सामने आके दिखाते हैं आपको ठीक है देखे फ्रेंट्स उल्टी सलाई पूरी उल्टी डाल के मैं सामने आ गई हूँ ठीक है एक सलाई सामने से उल्टी डाली उल्टी तरफ से ये मेरी चार सलाई ये निकल गई है अब चार सलाई ये मुझे दो सामने से सीधी बनानी है ऐसी और दो उल्टी तरफ से उल्टी बनानी है ये चार सिलाईयां बनाके आपको फिर दिखाते हूँ ठीक है ऐसी सीधी सीधी बनानी है सामने से और उल्टी तरफ से उल्टी बनानी है दो सामने से दो उल्टी तरफ से फिर सामने आके दिखाते हमें आपको ठीक है देखे फ्रेंट्स मेरे चार सिलाईयां कम्प्लीट होगी दो सामने से दोल की तरफ से और चार हमने उपर निका लिए थी टोटली आठ सिलाईयां हो गई है अब नोवी सिलाई है इसमें हम अफने फंदे आधे-आधे करेंगे 33 फंदे हम इने डाने है 16 फंदे मैं एक तरफ बनाऊंगी 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, और यह 16 इस तर मेरे 17 फंदे होंगी 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 यह 16 फंदों की मैं ऐसे वापस सिलाई मोड़ लूँगी 2 सिलाईय ऐसे निकालूँगी उल्टी तरफ से एक सामने से सिर्फ 16 फंदों की बीच में हमने पजामी की कट डाल दिया है सामने से सीधी फिर यहीं पर आके दिखाते हूंगी आपको ठीक है कम करने के बाद हमारी तीन सिलाईय निकल जाएंगी वो चोथी सिलाईय में हम अपने फंदे कम कर देंगी कि हमारे छोटी से वापाल जी है तीन नंबर की यहीं चार नंबर को भी आराम से आ जाएगा से सामने से सीधी मों सामने से औलटीय कर लेते हैं वाणना यह मुड़ेगा एक सिलाई हम ने सामने से डालनी सीधी कट डालियां एक सिलाई औल्टी तर्व से हम जब दवारा सी पेंटर बन जाएगी गोपाल जी कि Andais that will Me है इस यह दो तरफ सेरे और निखल की दिखाती हूं आपको एक उल्टी तरफ से उल्टी आ जायेगी और एक सामने से इन सौनाफंदों के ठीक है अफड़त दो सिलाई है सामने से सीधह दिखने लगई हमने चार सिलाई यह निकाली चार सिलाई हमने यह निकाली उसके बाद हमने एक सीधी सिलाई निकाली आधे कट में एक उल्टी निकाली फिर अब हमारी दो दिखरी है ठीक है अब हम अपने फंदों को कम कर दिए दोंने स्राय डालके एक 25 फंदा एक आगे से इसी तरह जैसे हमने ऊपर कम किये हैं बाजों में कम किये हैं नीचे चोली पर कम किये हैं उसी तरह कम कर देंगे these एक तरफ की हमारी पैंटर रेडी है अब मैं अपना धागा यह लखा बिल्कुल बीचो बीच जो हमारा फंदा है नोट लगा के फिर दिखाते हूं ठीक है इस तरफ हमारी 17 फंदे थे हम पहली एक फंदा कम कर देंगे अपना तोड़ी चोड़ाई हो जाएगी इसे सिलाई दो में डालकी एक बना देंगे यह हमारी 16 फंदे रहे जाएंगे इस त देखेंगे फिर इस तरफ कीवी में इस तरह कम कर दो तोड़ी दिखाते हूं आपको ठीक है इस दोनों तरफ से कम करने के बाद हमाई पास ऐसा कुछ पैंट की शेप आई है अब यह हमारा बीचो बीच ऐसे देखिएगा यह वाला पोश्च यहां पे हमें अपना बीब बनाना है देखिए इससे जो यह वाला है हमारा होल यहां पे हम अपना इसे धागा बादेंगे यह साथका इबादेंगे सामने हम डिजाइन बनाएंगे देखिए मैंने एक रोशी से त्यार किया था अपने गोपाल जी के लिए आपको मैंने सिलाहियों से बता रही हूँ इसे डवल नोट लगा लिया हमने यह हमारा बीचो बीच है थोड़ा इस तरफ लगाना है हमें नोट एक मेरा फंदा यहाँ पर ऐसे बन जाएगा ठीक है अब बिल्कुल बीचो बीच आएंगे हमें यहाँ पर एक फंदा उठाना है हमें ऐसे एक ऐसे खैच लियना है फंदे को उठा के इतना खुला हमने खैच लिया देखी थागा आगे लेके आऊंगे दो बारा वही पर निकालोंगी सिलाई को यह दो ऐसे खैच दे जाएंगे दोबारा वहीं पे तीन धागा आगे करूँगी दोबारा वहीं पे ये चार पीछे करूँगी धागा दोबारा वहीं पे ये पांच दो, चार, पांच हो गए धागा में आगे लेके आओंगी ये छे धागा आगे आएगा आगे से फंदा बनेगा ताका पीछे जाएगा पीछे से बंदा बनेगा ये साथ एक थोड़ मैंने अपनी साथ फंदे बना लिए ऐसे खुले खुले से बनाई है ठीक है साथ फंदे बनाने के बाद अब मैं इस तरफ जाओंगे ये पोशन छोड़ देंगे इसके ओपर ऐसे फंदा उठा लूँगे ठीक है एक हमने इस तरफ बनाया था साथ मेने बीच बनाई है टोटल मेरे नो फंदे मेरे सिलाई में है अब ऐसे खुमाऊंगे इनकों में एक फंदा उल्टा बना लिया आगे का एक फंदा उल्टा ऐसे खुमाँके उसी फंदे को डवल बनाएंगे एक फंदे के दो बना लिये एक फंदा सीधा आगे ऐसे एक फंदा घुमाऊंगे एक फंदे के दो बना लोंगे दो फंदे आगे वाले एक फंदा इस तरफ से ऐसे घुमाँके दो बारा एक फंदे की दो दो बना रही हुँ में एक फंदा सीधा उसी को घुमा के दो बारा दो फंदे बन गए एक फंदा सीधा उसी को घुमा के दो बारा और इस तरफ से एक फंदा सींपल हमने इस तरफ भी एक फंदा सींपल किया था ये वाला फंदा एक बार ऐसे एक बार घुमा के ऐसे ठीक है अब मैं अपनी सिलाई यहाँ पे डालूँगी थोड़ा सा आगे जहाँ अपने नोट लगाया था एक फंदा यहाँ पे बना लेंगे टोटल मेरी सिलाई में दो चार छे आठ दस बारा चोना सोला फंदे दोवारा ऐसे घुमाएंगे अपने काम को ये वाली पूरी सिलाई में एक इनिट ऐसे धागा पीछे कर ऐसे सिलाई डालके ऐसे सीधी बना लोगे दो ती चार पांच चे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा और ये सोला फंदे ठीक है मैंने सोला फंदों का ये डिजैन बनाया है उल्टी तरफ से उल्टे बनाएंगे ये सामने आके दिखाती हूँ ठीक है देखिए मैंने उल्टी सलाई बना ली है अब ऐसे सामने से उल्टा उल्टा बनाने है मुझे ये सामने से उल्टा बनाएंगे ताकि हमारा ये कठा नहो दो सलाई हमाई सामने उल्टी दिखेंगे ये चार सलाई हमाके आपको फी दिखाते हैं सामने से दो नो नो तर्फ सी ठीक है कि दिखिए फ्रेंट चार से लएई दीख रही है सामने से उल्टी मैंने लटẬ explicit, योई निकाल है मैं अपने फंदे उल्टी तरफ से बंद कर दोंगे दो में स सनाई डालके एक वापिस थना एक आगे से इसी तरह हमें अपने सवी पंद ठीक है यह मोड के हमें ऐसे सिलना है यह मोड के ऐसे सिलेंगे और यह सामने पोशन आएगा अब इसकी तनी बनानी है हमें उपर बादने के लिए उसके लिए मैंने 35 35 फंदे डाले हैं 5 उपर 30 अब मैं उल्ट उल्ट बना लूँगी इसकी दो सिलाइएं उसके बाद सभी फं इसको बंद कर देंगे अगर आप बरीक रखना चाहते हैं अपनी यह बैल्ट तो बस एक सिलाई डालके बंद कर देजीगा देखे फ्रेंस मैंने एक ही सिलाई डाली है सामने से उल्टी अब उल्टी तरफ से इसको बंद कर दूँगी बस जादा चुड़ाई हो जाएगी दो सिलाई डालेंगे कि देकिए ऑक ही सिलाई डाली है फंद है 35 फंद है 25 एक सिलेगी अल्टी तरफ से आपलई करगे विशा व्रेट से एक ब्रफिए तो बंद कर दूँगे वह बस हमारे उपर वैल्ट मिल जाएए ऐसे ऐसे गुलाई में ऐसे बाद ने सुनी के साथ हम ऐसे सी लेंगे इसको सामने ठीक है दिखाती हूँ अब हम कैप बना लेते हैं गोपाल जी की देखे फ्रेंट्स तीन नमबर गोपाल जी की कैप के लिए मैंने 20 फंदे लिए हैं मैंने 21 फंदे लेके उल्टी Tonight डालनी है मुझे ऐसे दो तरफ से 4 चार अधितिकाती हूं आपको सामने से उल्टी और उल्टी तरफ से उल्टी यह सामने कउर्व आ जाएगी तर्फी लेक्त को uhur दिखातीग अधिका इस दो चलाईया सामने दिख रहे हैं दो एल्टी तरव से अब मैं अपनी सिराँ ऐसे सीधे कर दूँगे इस सामने से सिरी एल्टी तरव से उसी मैं आपको बना के दिखाती ह cling हुआँ, total मैंने 11 शना शञाइँ निकालनी है चार, तो मैंने दोनों तरव अब ये वाली प्रेंद निकाल लूँगे फिर दिखाते हैं आपको, ठीक है उल्टी तरफ से पूरी उल्टी सामने से सीधी उल्टी तरफ से उल्टी, देखे फ्रेंज मैंने अपनी सलाईं कम्प्लीट कर लिया है, एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, ठीक है, टोटल म मैंने सुई में डाल लिया है अब उल्टी तरव से मैं है सवी फंदे सुई को ऐसा उल्टा करके सुई में उतार लूँगी ठीक है सिलाई में से अपनी सुई में ले आओंगी सवी फंदे आराम से ले एक खिक करके चाहिए अगर ऐसे ला सकते हैं तो ऐसे कर लिजी कोई कि यहां पर दूसरी तरव से निकालें डांगे यहां पर एक नोट लगा देंगे अच्छी से खेंच किस्को अच्छे से खांचीये हैं है कहें कि जीन हो ऊपर से इसे नोट लगा कि कि यहां से यहां सर्ट करके यहां से द्क इसक servants अब यह ज्यूँद हैं अब हैसे उवप कि यह थागा थोड़ा सिलने के बाद इसको फिर कट कर दें कि हमारे धागा अंदर ही चला गया जब हम फंदे डालते हैं थोड़ा सा बच जाता है हमारा थागा अब यहां पर अच्छे से नोट लगा कि इसको कट कर दें एक तम ऐसे कॉर्णर जोड़ेंगे उपर लेकि हमकी दोबारा धागा सुनी की मतल से ही फिर इनको कट करूंगे यह जो पहली है इसको भी कट करेंगे अब इसको भी कट कर देंगे यह हमारी कैप रेड़ी है अब इसके उपर हम अपना डिजैन बनाएंगे ठीक है अब हम उपर लगाने के लिए कान बनाएंगे एसे नोड लगाना है हमें एक सिलाई के ऊपर थोड़ा खुला लगाएंगे इसके अंदर हमें अपने 12 फंदे बिनाने हैं उस इससाफ से हमारे आराम से 12 बनने चाहिए एक इसको ऐसे डवल कर देंगे ठीक है एक नोड लगा लिया म आगे करेंगकी दो फंद रखा पीछे करेंगे पीछे से संदा बनेगा जाए पांच थागा पीछे पीछे से संद्रूगे साथ थागा आगे-ागे से फंदा आठ ये नो ये दस ये ग्यारा और ये बारा ठीक है बारा फंदे मैंने एक नोट लगा के अपने बना लिए अब इन बारा फंदों को उल्टी तरफ से उल्टा बनाऊंगे एक सिलाई ऐसे उल्टी निकाल लिए हमें उल्टी तरफ से भी और सामने से भी इसका उल्टा सीधा भी कहीं नहीं है जब हम इसमें आगे काम करेंगे जिस तरफ सफाई होगी वो हम अपना सीधा बास रख लेंगे हमने बारा फंदे उल्टे बना दिये एक सलाई इस तरफ से 12 फंदों के उल्टी निकाल लेंगे यह उपर कैप पे लगी एक कान और सामने जो हमने पैंट के उपर बीप लगाया है उसके उपर डेक्रेट करेंगे हम एक यह 12 फंदे डाल के दो सलाई निकालने वेने अब तेसी सलाई में अपने फंदे कम करेंगे एक फंदा बना लूँगे आगे तीन फंदों का एक करूँगे तीन फंदे डालने मुझे अपनी सलाई में और इनका एक बना देना है ऐसे आगे तीन फंदे सलाई में डालूँगे तीनों का एक बना दूँगे आगे के तीन फंदे सिलाई में डालूँगे और तीन फंदों का एक बना दूँगे अब ये दो फंदों का एक बन जाएगा टोटल मेरी सिलाई में पांच फंदे रह गए हैं बारा फंदे डाले थे हमने अब सामने से लेखिए एक फंदा बनाएंगे वापस इसको सिलाई में रख देंगे अब यह जितने फंदे हैं एक एक करके इनके उपर ऐसे गिरा दूँए इसको एक यह दो यह तो यह तो इसको और बना देंगे अब देखिए एक कान हमारा बल्मिया इसको इंदर ऐसे करोशी की मदद से अंदर लेके जाना है देख लिजीगा आप सामने कौन सा हिसा रखेंगे एकदम सफाई बाला देख लिजीगा इसे पीछे लेके जाएंगे यह जो हमें नोट लगाया था उसमें भी थोड़ा सा धागा कट हो जाता है इसको भी ऐसे पकड़के इसे बीज में ही ऐसे धाग निकाल के नोट लगा देंगे और जो धागा बचेगा उसको हम कट कर देंगे ठीक है यह हमारी कैप का एक तरफ का कान बन लिया अब हम फेस बनाएंगे मूँ नीचे का वो भी हम इसी तरह त्यार करेंगे देखिए सिलाई यह हमें तीन चार हिस्से चाहिए जैसे मैंने यह बारा फंदे डाल के आपको दो सलेगे बना के फिर कम किये ऐसे हमें चार पीस चाहिए ठीक है दो कैप पे लगेंगे और दो सा बनाओंगी यह मूँ बनेगा सामने एसे खुला सा अनोट लगाना है उसी तरह यह दो पीस चाहिए हमें इसके भी मैं ऐसे बारा फंदे बनाऊंगी एक धागा पीछे करूंगी दो धागा आगे करूंगी आगे से फंदा ती धागा पीछे करूंगी पीछे से फंदा चार पांच मैं आपको बारा फंदे बना के दिखाती हूँ देखे फिर इस मेरे 12 फंदे बन चुके हैं अब उल्टी तरफ से मैं इन फंदों को ऐसे उल्टा बनाऊंगी एक बार 12 के 12 फंदों को आराम से इसे खोल खोल के उल्टा बना देंगी को आर देखें है प sovereign शों thoughts झाराम को झाराम से इसे खोल खोल सुकी हैं चुकी कर सकतिकित ख époती आरे 15 फंदों कोटते को शोले कि हुआ हैं थाशे,श हुआीं हैं इसाओ नुकी यह दो 喜歡या से तो हैं, यह हम और दूर ऊल्टा तो मैं से तो होला हैं,ज खोल्की ų मैं जा वि झाल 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 कमेट करके बताएं कि इजे आपको कैसी लगती हैं डिजैन बहुत मेनत होती है देखिए इन में ठीक है अब मेरा नाक रह गया यहां पे लगाने के लिए झाल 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 स्वारी हमने सिल्ली है अपनी पुशाक ऐसा सीधा करेंगे हम देखिए ये वाला लोग का रहा है ठीक है अब इसके अंदर हम डोले डाल लेते हैं यहीं से शुरू करेंगे आधे आधे डाल लेंगे आधे इस तरफ और आधे इस तरफ और आधे इस तरफ इससे पीछी लेके आनिया में डोरी जहां पे थोड़ा सामने कट छोड़ा है और इस तरह से भी डोरी अंदर डाल के दिखाते हूं मैं आपको ठीक है उपर बांदले के लिए अब हम इस पे अपनी आँख लगा लेंगे हमने पहले इस लेने लगाई थी उस पर सोखने में टाइम लगता है ठीक है दोनों तरफ ऐसे गम लगा के हम आँखे चिपकाएंगे देखे फिर हमने दोनों आखे भी लगा दी है और ये इसकी चोली है देखे हमें चोली ऐसे सामने से उल्टी तरफ डाल ले है ऐसे पीछे की तरफ ठीक है फिर हम पैंट डालेंगे अभी यह आँख ये लिए उतर भी सकती है मैं आपको दिखा देती हूँ डालके कि सिलाईयों का एकदम नर्म बन गया क्रोशी का थोड़ा मोटा सा बन जाता है और ये सामने ऐसे इनको पीछे करके तनी इनके उपर बांद नहीं है जो ये हमारे दो हमने सामने रखे हैं तनी वाले इनके ऊपर आएगी है मारी ये तनी बांद के दिखाती हूँ ये सामने का लुक है देखिए हमारी आखो तक ये अब गिली है ठीक है और ये कैप है तो पताईए के जरूर आपको कैसा लगाँगो अपाल जी का सेट ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में आपको के बाइग